कैमरा स्मार्टफून अडो 45,000 तो भई अगर आपका भी बजट 45,000 है इस प्राइज रेंज में आपके बहुत तगड़ा कैमरा लेना जाते हो तो भई ये वीडियो सिर्फ आपके लिए वीडियो को पूरा देखना स्केपर मत करना स्टार्ट करता है वीडियो लेकिन वीडि स्मार्टफून की बात करो सबसे पहले इसका प्राइज जो है वह आपको 45,000 से थोड़ा सा पर देखने को मिलेगा आपको 1,000 या 2,000 एक्स्टा पे करना पर जाएगा लेकिन अगर आप 5 परसें या 10 परसेंट आफ ले ले तो आपको अंडो 5,000 नॉर्मली देखने को मिल ज आप 4K में शूट कर सकते हैं इसका कैमरा बैक कैमरा तो इसका बहुत जादा सही है तो भई अगर आपको एक कैमरे के रिलेटेड स्मार्फून चाहिए तो 1 प्लस 8 प्रो भी आपके लिए पॉफ्ट डिल हो सकता अगर आपने अभी तक नहीं चावड गया था 1 प्लस 8 प्र प्लस अगरा होने वाला है अगर आपने इंडोर यूज़ करना आपके लिए प्लस अगर आपने आउट्डोर यूज़ करना आपके लिए ठीक है प्रसाइसर की बात करूं आपको स्नैप्रेगन 865 देखने को मिल जाता है चुक्कि सावन नैनुमेटर टेकनोलोजी के साथ बेस्ट परसाइसर भी बहुत अगरा मिल जाता है इस्टोरीज की बात करूं आपको मिल जाता है प्लस अट्माप्सर प्लस अब कर प्लस की बात करूं आपको 16 MP प्राइज की बात करूए इसका प्राइज में आपको पहले भी बता दिया कि आपको 48,000 के बज़र में OnePlus 8 Pro देखने को मिल जाता अगर आप एक्सरा पे खर सकते हो तो बहीं आप चल जाना एंड अगर आपको OnePlus लगूरो आपको डिजाइन अच्छा लगता है एंड इसका भी लिंक मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा अगर आपने नहीं चागुड गया था एक बर चागुड कर लेना यह बैस्ट है फो कामरा के लिए माना गया ठीक है अगर आपने सर्च आउड करना आप यूट्यूब पर देख लेना वीडियो के अकॉर्डिंग आप फोन लेना चाहते हो ना तो भाई आपके लिए पोफ्रक्ट डील हो जाता है इसके में स्वैसिविकेशन की तो यह डिस्प्ली की बातों को 6.67 च 3D कोफड अमलेट डिस्प्ली मिल जाते है जो की 90 रिफ्रेश एड के साथ आती है प्रसाइसर की बात करूं आपको स्नापड़ागन 864 मिल जाता है 30v चाज्विकेशन मिल जाते वालस चार्जिंग स्पो energy स्पूर्ट करते है प्लस आपको रिवॉर्स चार्जिंग दीकनी को मिल जाते है कैमरे की बात करूं आपको कॉर्ण इस की यह यह मेधा औरको श्मivering यह माौने कैमरस यह बदाब करूंPod ऐनौंけれ अगर आप मतलinho सकते हो अब आगे बात करते हैं नबो थ्री की बात कुरिया नबो थ्री पर मैंने रखाया असूस रॉग फून तरी को तो यार वैसे तो यह गीमिंग स्मार्टफोन है लेकिन गीमिंग स्मार्टफोन के साथ साथ इसका कैमरा भी बहुत अगड़ा मिल जाता है आप 8K में वी इसके वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन मिल जाता है सो अगर आपने आउड़ शूट करना तो आपके लिए पॉफेक्ट डील हो जाता है यही चीज तो चाहिए होती है ठीक है अगर आपने अभी तक नहीं देखा था असूस रॉग फून 3 को आप चाहूर करना मैंने लि अभी बात करता है असूस रॉग फून के में स्पैसिफिकेशन की तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.59 इंच फुल अच्ट प्लस डिस्प्ले मिल जाते है जो की एमॉड एच्टी आड़ डिस्प्ले सबसे ज्यादा अच्छा डिस्प्ले ना असूस रॉग फून 3 में आपक करने को मिल जाती है तो अगर आपने मुल्टी डास्किंग करने है न वो भी आप स्मूथ ली कर सो कोई प्राब्लम नहीं आने वाली प्लस आपको वान टोट एग्वी स्टोरेज मिल जाते है बैंटरी की बात करूं आपको 6000 एमेज की बैंटरी मिल जाते है अगर आपने लेकिन इसकी सेल्फी भी बहुत अगरे आपको 24 मेशेल मिल जाती है अधर फीचर की बात करूं आपको डूब यूस भी पोर्ड जाते है और जीबी लाइंग मिल जाते प्लस आपको कूलिंग सेस्टम मिल जाता प्लस एव ट्रिगर वगरा भी देखने को मिल जाता है प्रा स्रॉग फूझ ठीक है अगर आपने स्माटफुन के हो जाना है आप पर स्माटफ़ुण करने से पहले मैं आपको इतना बता देना o जात हूं k что आनने रोटण को कॉमइन कर देने के स्म्संग लैक्सेट eclipse की आफ सी ड wildlife S20 F2D की दोनों फून बहुत तगड़ियां ठीक है। लुकवाज देखा जाए a color वाज देखा जाए a प्रसाइसर हो गया डिस्प्ले हो घ्यों उसके बाद ऐसरार हो गया दोनों में आपको camera बहुत तगड़ा मिल जाता है बेक कैमरे में दोनों फूंस में आप ना 8K वीडियो शूट कर सकते हो फ्रंट कैमरे में आप 4K शूट कर सकते हो दोनों स्मार्ट फूंस में ठीक है तो आप देख लेना अगर आपको सामसंग लेक्सियास 20 प्लस का डिजाइन अच्छा लगता है तो भई आप उसके और जा स सकते हो दोनों आपको 45,000 के बज़र में देखने को मिल जाते हैं तो बही अगर आपने इन की आर जाना है आप जा सकते हो इनका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है अभी बात करता है दोनों के में स्पैसिफिकेशन की तो सैमसंग गलेक्सिंग एस दिखने को मिल जाते हैं तो यह डिस्प्ली की बात करो को 7च दस्क्रिक दानमैक आप यह देखने को मिल जाता है जो की सेवन नमेटर टिकनोलोजी के साथ बेस यह भी बहुत तक्राइटिक है स्टोरिज की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते हैं प्लस 120GB स्टोरेज बैंटरी की बात करूं आपको 4500 की बैंटरी मिल जाते हैं कैमरे की बात हों को कौर कैमरा स्याड़ मिल जाता है 64MP प्लस 12MP प्लस 12MP प्लस 2MP अपक्स decíaटी की बात करो आपको 10MP सेलफी मिल जाते हैं प्राइज की बात करो इसका प्राइज भी आपको 45000 के बज़ड में मिल जाएगा नॉमली इसलिह मिल जाएगा प्लस एक Samsung का नया फ्रून लॉंज ओग है तो इसका प्राइज और भी कम होने वाला अगर आपने जाना है Samsung Galaxy S20 Plus के और आपके लिए perfect deal हो सकता है तो यहार में specification में आपको Samsung Galaxy S20 FC के भी बता दिये मैंने आपको Samsung Galaxy S20 Plus के भी बता दिये अभी आपने देखना है दोनों में से जो भी आपको सही लगता है अभी बात करते हैं अगर मेरा बजट होता तो भाई मैं जाता है इंक दोनों स्मार्टफोन की यारी विकाज आपको 8K शूड मिल जाता बैक कैमरे में एंड फ्रेंट कैमरे में आपको 4K option मिल जाता जो कि सच में matter करता है कैमरा क्वाल्टी बहुत अगड़ी है प्लस सामसंग का प्रावेसी सिस्टम बहुत तगड़ा होता है उसके बाद स्कीन की डिस्प्ले वगारा भी बहुत ब्यारी होती है अगर आपने 15,000 के बजट में भी सामसंग का फूँ लेना ना उसमें भी आपको आपको डिस्प्ले को अगर आपको चावड करना तो चावड करना तो चावड करना तो चावड भी कर सकते हो अभी में नाए वीडियो के साथ को नया टॉपिक लेगा है अगर आपके साथ शियर करेंगे अगर आपने मुबाइल फून लेने या लैक्टाप लेना कुछ भी ऐसा वैसा लेना चाहते हो को गाट इस बखारा देखना चाहते हो तो बही मैंने सभी की वीडियो किया मेरे चैनल के आपको देखने को मिलता है कि उसको चावड करना बह कि